तो आप इस वीडियो का PDF डाउनलोड कर सकते हैं हमारा ओफिसेल जो अगर अपना नाम लिखके और गुरुबडी लिखके भेज़ देंगे तभी आपको अपको सारी PDF अवलेबल हो जाएंगे और दोस्तो आपका सभी test और PDF solution के साथ दिये जा रहा है तो फटा फट जाके इसको ले लिजे और अगर आप चाहें तो separate test भी दे सकते हैं लेकिन science का देखे जैसे चार अपसन है आपके पास बताना है कि जो carbohydrate होता है वो मानोशरीर में किस रूप में तूटता है राइट अंसर बात के दोस्तो इसका राइट अंसर हो जाएगा अपसन नमबर A यानि ग्लूकोज कार्बोहाइडरेट मानोशरीर में ग्लूकोज के साथ में तूटता है रूप में ग्लूकोज एक मोनो सैकराइड है अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तो निम्ने में से कौन कार्बोहाइडरेट नहीं देता है चार अपसन है आपके पास बताना है कि इन में से कौन सा कार् इसका right answer हो जाएगा दोस्तो, option number A यानी पालक, बात करें कार्बोहडरेट की तो मखन, चीज, मचली में कार्बोहडरेट पाया जाता है, इसके लाओं जो पालक है, इसमें कार्बोहडरेट में पाया जाता है, पालक में लाओ तत की मात्रा अधिक पाया जाती है, अगला question दे यानि सोयाबीन अगर दोस्तों गुडवत्ता के आधार पर बात करें तो सबसे अच्छा प्रोटीन अंडा होता है और मात्रा के आधार पात करें तो सरवाधिक प्रोटीन सोयाबीन में पाये जाता है अगला कोशन देख लेते हैं पित्र इस्तरावित होता है most very very important यह question है maximum बार एक्जाम में यह question repeat होता है कि पित्र इस्त्रावित कहां पर होता है जिसका right answer हो जाएगे दोस्तो option number D यानि लीवर से आपको बता दे कि पित्र का जो इस्त्रावर होता है वो यक्रित यानि लीवर के द्वारा होता है जो पित्तासा में एकत्रित होता है चलिए दोस्तो अगला question देखते है मानो गुर्दे में बनने वाली पथरी में अधिक्तम पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है आपको बताना है कि जो मानो गुर्दे में पथरी बनती है उसमें अधिक्तम पाया जाने वाला परदाच कौन सा है ये भी most most important question है दोसो जिसका right answer हो जाएगा option number A यानी calcium oxalate गुर्दे की पथरी में मुत्र तंत्र की एक ऐसी इस्तिती है जिसमें गुर्दे के अंदर छोटे छोटे पत्थर सदिस्र कठोर वस्तूओं का निर्माड हो जाता है अगला question है दोस्तो vitamin A का एक अच्छा इस्तित्रोत है most important है इस सभी को पता होना चाहिए कि इनमें से vitamin A का जो सबसे अच्छा इस्तित्रोत कौन सा है तो इसका right answer है कि दोस्तो option number B यानी गाजर गाजर जो कि इसे हम कैरोटीन को vitamin A निर्माड करने वाला कहा जाता है जो गाजर में पाया जाता है गाजर vitamin A का एक अच्छा इस्तित्रोत है अगला question देख लेते हैं पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी आवसकता खास होती है आपको बताने कि जो पेट में भोजन को पचाता है इन में से किसकी आवसकता महत्तपूर यानि खास है तो इसका right answer हो जागा दोस्तों option number C यानि enzyme भोजन के पाचन है तो enzyme क्या हो सकता मुख रूप से होती है विविन प्रकार के भोज पदार्थों के लिए दोस्तों विविन प्रकार के enzyme होते हैं अगला question देख लेते हैं निम्नलिकित में से किस अमलकी उपस्थित हमारे पेट में होती है चार अपसन है अपके पास बताना है कि हमारे पेट में किस अमलकी उपस्थिति हमारे पेट में होती है तो इसका right answer हो जाएगा option number B यानि hydrochloric अमल है hydrochloric अमलकी उपस्थिति हमारे पेट में होती है या भोजन को तोड़ता है तथा पाचन में सहाय प्राइता करता है या पेट में अमली वाता वरण भी बनाता है दोस्तों अगला कुश्चन देख लेते हैं दोस्तों भोजन का पाचन निम्न अंग में प्रारंब होता है आपको बताना है कि जो भोजन का पाचन होता है उस किस अंग से प्रारंब होता है तो इसका आइटाम से हो जाएगा ओप्सन नमबर ए यानि माउथ मूँ से जो भोजन का पाचन होता है मूँ से प्रारंब होता है और मुख में इस्थित जो दात होते हैं वो भोजन को छोटे चोटे टुकों में तोड़ते हैं, जिससे पाचक एंजाइम इस पर क्रिया आसानी से कर सके, चलिए अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तों, निमने लेकित में से कौन सा मनुस्य के पाचन तंत्र का भाग है, चार अप्सन है, बताना है कि पाचन तंत्र का कौन सा भाग है, most important तो इसको right answer जाएगा दोस्तों, option number B यानी अगनिया से, बात करें तो पाचन जो कि पाचन तंत्र या, पाचन छेत्र में संपन होचा है, और पाचन तंत्र मुह से लेकर गुदा तक फैली हुई एक नली है, जोस्तों आपके आगामी examination जो 17 अगस्त से होने वाले हैं, दोस् अभी के अभी ये ebook का link आपको description box मिल जाएगा, and GK के top 70 topic, क्योंकि topic wise cover करना बहुत जरूरी होता है, examination से पहले आप पूरा revision कर डाली है, जितने भी आपके topic आते हैं, उन सभी को इस topic wise में cover किया गया है, इसका भी link आपको नीचे मिल जाएगा, and science के 1000 question दोस्तों, इनका भी किस पोसक तत्व का सरोपर्थम मुह में पाचन होता है, आपको नहीं हिन में से कौन सा पोसक तत्व है, जिसका सरोपर्थम मुह में पाचन होता है, जिसका right answer हो जाएगा, option number B यानी carbohydrate, carbohydrate का मुख से पाचन प्राराम हो जाता है, लार में टाइलीन नामक एंजाइम प लगता है चार आपसन है आपके पास बताने है कि मनुस्ष को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है इसका राइटाम से हो जाएगा आपसन नमबर ए यानी कार्बो हाइडरेट सक्कर में परिवर्तित हो जाता है आपको बता दे कि मुह में जो रोटी चबाते समय लार ग्र करा होने के कारण मीठी होती है जिससे चबाने के बाद रोटी का स्वाद मीठा लगने लगता है अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तों मानो सरीर में भोजन मुख्यता किसमें पच्चता है चार आपसन है आपके पास पताना है कि मानो सरीर में भोजन किसमें पच्चता है इसका right answer हो जाएगे दोस्तों, option number B यानि छोटी आंत में, मानो सरीर में जो आहार यानि भोजन होता है, मुखेता छोटी आत में पच्चता है, और छोटी आत की दीवारों से आंतरिक रक्स निकलता है, आंतरिक रस छारिय होता है, अगला कोशन देख लेते हैं, vitamin C का सबसे अच्छा इस्तरोत है, चार अपसन है, आपके बताना है कि vitamin C का सबसे अच्छा इस्तरोत इन में से क्या है, जिसका right answer जाएगे दोस्तों, option number B यानि नीम्बू लेमन, जो कि आपको बता देख, vitamin C का जो रासायनिक नाम है, ओ है ascorbic acid, या खटे फलो जैसे आवला तथा नीम्बू में सरवाधिक मातरा में पाये जाता है, अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तों, vitamin C की कमी से होता है, आपको बताना है most important है कि vitamin C की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, तो इसका आइट अमसर है option number D यानी इसकरवी, इसकरवी जो की vitamin C की कमी से होता है, प्राचिन काल में समुद्र यात्रा करने वाले ब्यक्तियों को इसकरवी रोग हो जाता था, vitamin C के मुख हिस्तों अभी मैंने बताया कि आवला है, नीबू है, संत्रा है, मुसम्मी है, इत्यादी, अगला कोशन देख लेते हैं, मानो सरीर में सबसे प्रचूर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, इसकर आइटान से हो जाएगा, अप्सन नमबर D यानी oxygen, जो कि मानो सरीर में सबसे प्रचूर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, अगर प्रतिसत की बात करें तो 65%, जबकि कारवन की बात के दोस्तों तो यह 18% प्रतिसत पाय जाता है, और nitrogen की बात करें तो यह 3% प्रतिस्त पाय जाता है, कि मनुष्य से लोहा किससे प्राप्त करता है तो इसके राइट अंसर हो जाएगा option number B यानि पालक से और बात के दोस्तों पालक हो गया चोराई हो गया मेथी इत्यादी हरे पत्यदार सब्जीयों से लोहा प्राप्त करता है मनुष्य अगला कोशन देख लेते हैं खाली अस्थान है का अपघटन मानों में अलजाइमर रोग का अभी लच्छड है इन्हों से बताना है कि किसका अपघटन मानों सरीर में अलजाइमर रोग का अभी लच्छड है तो इसका राइट अंसर जाएगा दोस्तों option number C वसा देती है most important है आपको बताना है कि एक ग्राम वसा इन में से कितनी उलजा देती है जिसका राइट अंसर जाएगा option number C यानी 9 कैलोरी उलजा वसा का जो निर्मार होता है कार्बन हाइडोजन तता अक्सीजन से होता है वसा में अक्सीजन की मातरा कम होती है ये जल की कमी की कारण संचे के लिए कम अस्थान घेलती है अगला कॉशन देख लेते हैं सुक्रोज में क्या होता है आपको बताना है कि सुक्रोज में क्या होता है तो इसका राइट अंसर जाएगा दोस्तों option number B यानी glucose एवं fructose सुक्रोज जो कि रासानिक सरचना के अधार पर dicechirides प्रकार का कार्बो हाइडरेट है जिसमें glucose एवं fructose होते हैं जिसमें glucose एवं fructose होते हैं उनमें सुक्रोज गन्ने, चुकंदर, गाजर तथा मीठे फलों में पाए जाता है अगला question देख लेते हैं, कौन सा vitamin रक्त को जमाने में मदद करता है, most important ये भी है, आपको बताने इन में से कौन सा vitamin है, जो रक्त को ठक्का बनने में मदद करता है, इसका right answer हो जाएगा, option number C, यानी vitamin K, जो की रक्त को जमाने में मदद करता है, अगला question देख लेते हैं दोस्तो, vitamin A का सबसे अच्छा स्तरोथ है, आपको बताना है किन में से, vitamin A का जो सबसे अच्छा स्तरोथ क्या है, तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तो, option number A, यानी अंडा, vitamin A या retinal का जो सबसे अच्छा स्तरोथ है, अंडा है, इसके अलामा दोस्तो, vitamin A औ दो सो मेरेसमस किसकी कमी के कारड होता है आपको पता है कि जो मेरेसमस विमारी होती है वो किसकी कमी के कारड होता है जिसका right answer हो जाएगा option no.A यानि calorie की कमी से, protein की कमी से बच्चों में कواसर超 या मेरेसमस नामग रोग होता है मेरेसमस रोग में सरीर सूख कर दुबला पतला हो जाता है और आखे भीतर धर जाती है बाल जड़ने लगते हैं तथा तवचा पर जुर्रियां पढ़ जाती है दोस्तो अगला कोश्चन देख लिएते हैं क्रिटी नीज्म क्या है आपको बताना है इंनमे से कि जो क्रिटी नीज्म है ओ क्या है तो इसका राइट अंसर जाएगा दोस्तो अपस Houston No.B यानि बच्चों में होने वाला एक रोग बच्चों में जोकी क्रिटी नीज्म रोग थायरॉक्सीन की कमी से हो जाता है ऐसे गुरूप, पेट बाहर निकलना हुआ, जीव मोटीव बाहर निकली हुई, जननांग, अलप विक्सित तथा त्वचा सुखी हुई होती है, अगला कोशन देख लेते हैं, मधुमे का कारण है, चार अपसन है, आपके पास पताना है कि मधुमे का कारण क्या है, ये भी most important question है दोस्तों, तो इसका राइटम से हो जाएगा, option number A, यानि इंसुलीन की कमी, सरीर में जो अगनियास है की बीटा को सिकाओं से, इंसुलीन स्त्रावित होता है, ये मुख्यत है, प्रोटीन है, ये कार्भोहाइडेट के उपापचे में महतपूर है, जो कि सरीर में इंसुलीन की कमी से मदू में ये नामग रोग होता है, और इस रोग में मूत्रोवा रक्त में सरकरा की मात्रा बढ़ जाती है, बर्फ के दो टुकडो को आपस में दबाने पर, टुकडे आपस में चिपक जाते हैं, क्यों? आपको बताना है इनमें से, कि टुकडे आपस में क्यों चि गलनांक होता है वो घट जाता है आपको बता देख जब बर्फ के टुकड़ों को परस पर दबाते हैं तो संपर्क अस्थान पर जल का जो गलनांक होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचा होने के कारण उस अस्थान की बर्फ गलने लगती है और दाभटा लेने पर निर्धारण द्वारा प्राप्त की जाती है आपको बताना है जो कि ठोस की सुधता होती है वो किसके निर्धारण द्वारा प्राप्त की जाती है तो right answer हो जाएगा option number B यानि गलनांक बिंदू आपको बता दे कि किसी ठोस की सुधता उसके गलनांक बिंदू द्वारा निर् तेरना आसान क्यों लगता है? Most important question है दोस्तों, आपको बताना है कि जो तेराक होते हैं, उन्हें नदिक मुकाबले समुद्री पानी में तेरना आसान क्यों लगता है? तो इसका राइट अंस तो जाएगे दोस्तों, option number C यानि समुद्री पानी का जो घनत होता है, वो साधारण पानी से ज्यादा होता है, आपको बताएं कि जो प्लवन के लिए वस्तु का भार, वस्तु के डूबे हुए भाग द्वारा विस्थापित द्रौ के भार के बराबर होना चाहिए, अर्थात वस्तु जितना अधिक द्रौबार को भी स्थापित करेगी, उतनी आसानी से तैरेगी, अगला कोशन देख लेते हैं, एक जहाज एक नदी से समुद्रे में पहुचता है, तब क्या होता है, आपको बताएं जो एक जहाज होता है, वो एक नदी से स का भार उसके कुल भार के बराबर होता है, और समुद्र के जल का जो घनत होता है, नदी के जल से अधिक होता है, इससे जहाज समुद्र में नदी की पेच्छा कम डूब कर ही अपने भार के बराबर जल हटा देता है, अर्थात जहाज उपर की और उठ जाता है, अगला जील की तलहटी से सतह पर आता है तो क्या होता है तो right answer हो जाएगा दोस्तों option number B यानि यह आकार में बढ़ जाता है आपको तादे कि किसी जील में गहराई में जाने पर दाब बढ़ता जाता है और सतह की ओर आने पर दाब कम हो जाता है इसलिए हवा का जो बुलबला होता है जब उपर की ओर आता है तो उस पर लगने वाला दाब कम हो जाता है इसके परड़ाम सुरूप उसका आकार बढ़ जाता है तो थरमस प्लास्क में रखा गर्म द्राव किस प्रक्रिया से सुरच्छित रहने के कारण गर्म बना रहता है बताना है कि जो थरमस होता है उसमें रखा जो द्राव होता है किस प्रक्रिया से सुरच्छित रहने के कारण गर्म बना रहता है तो राइटांस हो जाएगा अप्सन नमर डी यानि उपर युक्त सभी आपको बता दे कि जो उसमा उलजा का छरण तीन प्रक्रियाओं द्वारा होता है कौन-कौन से तो चालन, स तथा विक्रण और थर्मस फ्लास्क इन तुनो प्रक्रियाओं से उसमा उलजा के छरण को रोकता है और थर्मस फ्लास्क में रखा गर्म द्रव सुरच्छित गर्म बना रहता है अगला कोश्चन देख लेते हैं वाईयो मंडली दाब मापा जाता है आपको बताना है कि जो उपकरण है जिनके द्वारा सापेच आर्दता मापी जाती है और हाईडो मेटर द्वारा दव का आपेच्छिक घनत भी मापा जाता है और अल्टी मेटर की बात करें दोस्तों तो यह निश्चित अस्तर के उपर किसी वस्तु की उचाई मापी जाती है और बैरो मेटर से दोस्तों आपके उने बताया कि वायू मंदली दाबमापने का एक बैघ्यानिक उपकरण है अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तों सीमांत घर सड निर्भर करता है चारा भसने आपपास बताना है जो सीमांत घर सड होता है वो किस पर निर्भर करता है तो इसका राइट अंसर जाएक दोस्तो ओप्शन नमबर B यानि तल की प्रकृती और अभिलंब प्रतिकिरिया पर सिमान्त घरसड की बात करे तो यह बल तल की प्रक्रिती पर निर्वर करता है यदि तल खुरदुरा है तो घरसड अधिक होता है और यह बल अभिलम प्रतिक्रिया पर भी निर्वर करता है अगला कोश्चन देख लेते हैं दोस्तो द्रीड़ता गुडांक का मातरक क्या है आपको बताना इनमें से जो द्रीड़ता गुडांक होता है उसका मातरक क्या होता है तो राइडन से हो जाएगा ओप्सन नम्म B यानि निउटन प्रति मीटर इसक्वाइर द्रीड़ता गुरांग का मातर क्या होता है तो न्यूटन फ्रती मीटर स्क्वाइर चले दोस्तो अगला कोशन देख लेते हैं वर्सा की बूंध गोलाकार क्यों होती है very very important and most repeated question maximum exam में ये question जरूर से जरूर आता है दोस्तो वर्सा की जो बूंध होती है वो गोलाकार क्यों होती है तो इसका right answer हो जाएके दोस्तो option number A यानी प्रिष्ठ तनाव के कारण आपको बतादे कि किसी भी द्राव के सता पर एक तनाव बल कार करता है जिसे द्राव का प्रिष्ठ तनाव कहते है और इस तनाव के कारण द्राव के सता का छेत्रफल कम होता जाता है और गोलाकार वस्तो की सता का छेत्रफल सभी आकार के छेत्रफल से कम होता है इसलिए ही प्रिष्ठ तनाव के कारण वर्सा की जो बूंदे होती हैं गोलाकार हो जाती है अगला question देख लिते हैं ब्लाटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में क्या सामिल है आपको इन्विस बताना है जो ब्लाटिंग पेपर होता है द्वारा उसके द्वारा स्याही सोखने के में सामिल है तो राइटन से हो जाएगा ओप्शन नम्म बी यानि केसी की अभिक्रिया परिगटना के पारा में क्या होता है तो राई डांसर हो जागा आपसन नमबर बी यानी तैरता है आपको बता दे कि लोहे का जो घनत्व होता है वो पारा से कम होता है और यदि किसी पदार्थ का घनत्व द्रौ से कम होता है तो आप दार्थ उक्त द्रौ में नहीं डूबेगी अता लोहा अभी पारा में डूबता नहीं है, बलकि वो पारे पर तैरता रहता है, चली अगला कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों, नेमन में से किसका घनत्व जल के घनत्व से अधिक होता है, चार अपसन है, अपके पास बताना है कि इन में से किसका घनत्व जल के घनत्व से अधिक हो तथा जो एस्तुएं जल पर तैरती रहती हैं, उनका घनत तो जल के घनत से कम होता है, इसलिए बर्फ हो गया, कौर्क हो गया तथा खर्मो कोल के टुकड़े जल पर तैरते रहते हैं, और लोहे का टुकड़ा या कील जल में दूब जाती है, अगला कोशन देख लेते हैं, न अंसर हो जाएगे दोस्तों, और की उंडिज कि सिधान के अंसार, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी अथवा आंसिक रूप से डुबोई जाती है, तो उसके भार में कमी का आभास होता है, और भार में या आभासी कमी वस्तु द्वारा हटाए गया द्रव के भार के बराबर होती है, अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तों, प्रेसर कूकर में भोजन जल्दी पकता है क्योंकि, यह भी वेरी वेरी इंपोर्टेंट और मोस्ट रिपीटर कोशन है दोस्तों, आपको बताना है जो प्रेसर कूकर होता है, उसमें भोजन जल्दी क्यों पकता है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों, आप्सन नमबर B यानी पानी का जो कथनांग होता है वो बढ़ जाता है, प्रेसर कुकर में भोजन इसलिए जल्दी बढ़ बनता है, क्योंकि कथनांग दाब अधिक होने पर बढ़ जाता है, और अधिक उचे ताप पर उबलन लगता है, आपको बताना है कि इन में से पहाड़ों पर पानी किस तापमान पर उबलने लगता है, तो राइटन से हो जाएगे दोस्तों, अप्सन नमबर A यानी 100 डिग्री सेल्सियस से भी कम, पहाड़ों पर जो दाब कम होता है, अता यहां का पानी 100 डिग्री सेल्सियस स उचाई पर खाना देर से क्यों बनता है आपको बताना है कि उचाई पर यानि पहाड़ो जैसे जगहों पर खाना देर से क्यों बनता है तो राइटन से हो जाएके दोस्तों, आपसन नंबर D यानि वाय उमन्डली दाप जो होता है ओ घड़ जाता है, उचाई पर वाय मन्डली दाप घड़ जाता है, जिसे से पानी का कोथनांख Benedict कम हो जाता है और पानी जल्दी ही वाश्प बनकर उड़ जाता है, और खाना बन तो इसका right answer हो जाएगा option number C यानी minus 49 degree Celsius पारा जो की एकमात धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है और इसका हेमांग minus 49 degree Celsius एवं कोथनांग 357 degree Celsius होता है अगला question देख लेते हैं दोस्तो निरपेच सुने ताप पर आपको बताना है कि जो निरपेच सुने ताप पर क्या हो जाता है तो इसका right answer हो जाएगा option number B यानी आडविक गती रुख जाती है आपको बता देख जो निरपेच सुने ताप पर आडविक गती रुख जाती है औ आपको बताना है जो सक्कर के घोल का जो तापमान जब बढ़ा देते हैं तो सक्कर की बिलेता में क्या होता है? तो इसका right answer हो जाता है option number B यानी बढ़ती है सक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने पर सक्कर की बिलेता बढ़ जाती है क्योंकि इससे सक्कर के अड़ों को तोड़ने के लिए उल्जा प्राप्त हो जाती है अगला question देख लेते हैं आड़विक संगटन के द्वारा उसमा का संप्रेसर क्या कहलता है चार अपसन है आपके पास बताना है जो आड़विक संगटन के द्वारा उसमा का संप्रेसर होता है तो right answer हो जाएगा option number B यानी समवहन समवहन की प्रक्रिया में उसमा का संचरण अड़वों के वास्तविक अस्थनांतरण के द्वारा ही होता है अगला question देख लेते हैं दोस्तो गैसो को समतापी रूप में फैलने देने पर आपको बताना है कि इसका right answer क्या होगा जब गैसो को समतापी रूप से फैलने देने पर तो इसका right answer हो जाएगा option number A यानी इसके द्वारा कार किया जाता है आपको बता दे कि जो गैस होते हैं उनको समतापी रूप से फैलने देने पर इसके द्वारा कार किया जाता है क्योंकि समतापी प्रक्रम में प्रक्रम द्वारा कार किया जाता है अगला कोशन देख लिए दोस्तों उनी कपड़े सूती वस्तरों के पेच्छा गर्म होते हैं क्योंकि वे आपको बताना है कि जो उनी कपड़े होते हैं वो सूती वस्त्रों के पेच्छा गर्म होते हैं क्यों तो इसका राइटन सो जाएगा option नमर B यानी ताप के अच्छे रोधक होते हैं उनी कपड़े जो कि सूती कपड़े के पेच्छा ज्यादा गर्म होते हैं क्योंकि उनी कप कपड़े के बीच में हवा होती है जो उस्मा के कूचालक का कार करती है इसलिए ही उनी कपड़े ज्यादा गर्म होते हैं अगला कोशन देख लेते हैं ग्रीस मकाल में हमें सफेद वस्त धारड करने की सलाह दी जाती है क्यों आपको बताना इनमें से क्यों गर्मियों में हमें सफेद कपड़े धारर करने की सला दी जाती है तो राइटन से हो जाएगा अप्सन नमर सी यानि सफेद वस्त जो होता है ताप का कम और सोसर करते हैं और ग्रिस समकाल में हमें सफेद वस्त धारर करने की सला इसलिए जाती है क्योंकि सफेद वस्त्र ताप का कामा उसर करते हैं तथा सफेद वस्त्र ताप को परावर्तित भी कर देता है अगला question देख लेते हैं दोस्तों सरीर से पसीना सबसे अधिक कब निकलता है आपको बताना है कि सरीर से जो पसीना निकलता है वो सबसे अधिक कब निकलता है तो इसका right answer हो जाएगा option number B यानि जब तापकरम अधिक और हवा आर्द हो तो सरीर से पसीना सबसे अधिक मात्रा म निकलता है क्योंकि वायू मंडली में नमी की मात्रा होने से पसीने का वास्पो सर्जन होता नहीं है सबसे पहला कोश्चन है दोस्तो जब सोडियम फ्लोरीन से अभिक्रिया करता है तो क्या होता है आपको बताना है कि जब सोडियम फ्लोरीन से अविक्रिया करता है तो राइट अंसर हो जाएगा दोस्तो अप्सन नमबर A यानी इस तरह बना हुआ योगिक गलित अवस्था में विद्धूत का सूचालक होता है सोडियम से फ्लोरीन की अविक्रिया में विद्धूत सउयोजक बंध बनता है और इस प्रकार बनायोगिक सोडियम फ्लोराइड गलित अवस्था में और आएनों में तूट जाता है और इस प्रकार विद्दूत का सूचालक होता है अगला कोशन देख लेते हैं दोस्तो किस अमल का उपियोग सीशा संचायक बैटरी में किया जाता है Most important ये कोशन है आपको बताना है कि कौन सब अमल है जिसका उपियोग सीशा संचायक बैटरी में किया जाता है राइट आंसर हो जाएगे दोस्तो अप्सन नमबर A यानी सल्फियूरिक अमले सीसा संचायक सेल में सीसे के दो प्लेट समोह होते हैं इन प्लेट समोहों में जालियां कटी रहती हैं और इन जालियों के बीच लीथार्ज का सल्फियूरिक एसीड में बना पेस्ट भर देते हैं और सिल में सल्फियूरिक अमल भरा जाता है अगला कुश्चन देख लेते हैं दोस्तो कैलसियम कारबाइड पर जल डालने से क्या बनता है आपको बताना है कि जो कैलसियम कारबाइड होता है उस पर जल डालने से क्या बनता है तो राइट अन से हो जाएगा ओप्शन नम्बर C यानि एसी टिलीन जो कैलसियम कारबाइड पर जल डालने से एसी टिलीन बनता है दोस्तो अगला कुश्चन देख लेते हैं प्राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो ओप्सन नमबर ए, PbO2 जो की बेरियम परकसाइड तथा हैडोजन परकसाइड और परकसाइड आयन देते हैं तथा अगर हम बात करें N, A2O और PbO3 की तो यह परकसाइड आयन नहीं देते हैं दोस्तो अगला कोश्यन देख लेते हैं द नीबू होता है रसका pH होता है वो लगभग कितना होता है तो राइट अंसर हो जाएगा दोस्तो अप्सन नंबर C यानि 2.4 नीबू में आपको बता दे कि साइट्रिक अमल होता है और इसका pH 2.4 होगा वह विलियन जिसका pH 7 होता है उदासीन होता है और 7 से कम pH वला विलियन अ पारी होता है इंपोर्टेंट पर याद रखिएगा दोस्तो ब्राउन रिंग परिछड का प्रियोग होता है चार अप्सन है आपको बताना है कि जो ब्राउन रिंग होता है वो परिछड का प्रियोग होता है तो इसका राइट अंसर जागा अप्सन नंबर A यानि नाइट परिछड एक रासानिक परिछड है जो किसी विलेयन में नाइटरेट आइनों की उपस्थिती ग्यात करने के लिए किया जाता है ब्राउन रिंग परिछड एक आम नाइटरेट परिछड है अगला कोश्चन देख लेते हैं दोस्तों सोडा वाटर क्या है आपको बताना है कि जो सोडा वाटर होता है वो इन में से क्या है राइट अंसर जाएगे दोस्तों अपसन नमबर सी यानि एक कोलाइड सोडा वाटर कार्बोनेट वाटर क्लब सोडा स्पार्कलिंग वाटर के नाम से भी जाना जाता है जो एक कोलाइड होता है अगला कोश्चन देख लेते हैं दुस्तों लिए विनाइल क्लोराइड का उपियोग होता है आपको बदाने जो पॉली विनाइल क्लोराइड होता है उसका उपियोग कहां पर होता है तो राइट अंसर जाएगा दुस्तों अप्सन नमबर डी यानि उपरोक्त सभी में आपको बताने जो पॉली विनाइल क्लोराइड यानि PVC होता है एक थर्मो प्लास्टिक बहुलक है और PVC का प्रयोग ब्यापक रूप से सीट कवर बनाने में चादर बनाने में बरसाती बनाने में और प्लास्टिक पदार्थों के निर्माड में होता है चलि कितना प्रतिसत है तो राइट अंसर जाएक दोस्तो अप्सन नमबर बी यानि 2.7 प्रतिसत संपूर प्रित्वी भी बात करें तो 70 प्रतिसत के करीब जन मंडल और 30 प्रतिसत के करीब अस्थल मंडल है और 20 में जल के कुल आयतन का 96.5 प्रतिसत भाग महासागरों में पाय ज जल है चलिए दोस्तो अगला कुश्चन देख लेते हैं मिल्क ओफ मेगनीसिया है आपको बताना है कि मिल्क ओफ मेगनीसिया इन में से कौन सा है तो इसका राइट आंसर जागे दोस्तो अप्सन नमबर बी यानि एम जी ओ याज ट्वाइस इसे मेगनीसियम भी कहते हैं और इसका औसदी में प्रयोग किया जाता है अगला कुश्चन देख लेते हैं दोस्तो उत प्रेरक परिवर्तक का प्रयोग करके किस वायू मंडली उत सर्जन को मुख्यता कम कर सकते हैं चारा अप्सन आपको पास बताना है कि उत प्रेरक परिवर्तन का प्रयो करके किस वायू मंडली या उत्त सर्जन को मुख्यता कम कर सकते हैं जिसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों अप्सन नमबर डी यानि इन में से कोई भी नहीं आगको बता दे कि सीसा रहित पेट्रोल का प्रयोग तभी किया जा सकता है जब वाहन में उत्त प्रेरक परिवर् अता इस पर्ष्ट है कि यह मुख्यता लेड को कम करने की युक्ती है अगला कोश्चन देख लेते हैं निमनलिकित में से कौन सा चारिय आउकसाइड है चार अप्सन है अप्पाद बताना है कि इन में से कौन सा चारिय आउकसाइड है तो राइट आंसर जाएगा दोस्तों option number B यानि Na2O जो की एक छारी या आकसाइड है, अगला question देख लिएते हैं दोस्तो, aluminium sulphate का प्रयोग किया जाता है, चारा option है, बताना है कि जो aluminium sulphate होता है, उसका प्रयोग कहां पर किया जाता है, right answer हो जाएगा, option number C यानि दोनों में, aluminium sulphate का प्रयोग कपड़ों की छपाई तथा आग बुझाने दोनों में किया जाता है, और aluminium sulphate sodium bicarbonate के साथ राशायनिक फोम का निर्माड करता है, जिसका इस्तिमाल आग बुझाने के लिए भी किया जाता है, अगला question देख लेते हैं दोस्तों, प्रतिकर की उपस्थिती को सैध्धान्तिक रूप से प्रतिपादित किया, चारा option है, बताना है कि जो प्रतिकर की उपस्थिती को सैध्धान्तिक रूप से प्रतिपादित किस ने किया था, तराइट answer हो जाएगा, option नमर डी यानि P.A.M.D. रॉक ने, प्रतिकरण की उपस्थिती को सध्धानतिक ग्रूप से P.A.M.D.R.O.K. ने प्रतिपादित किया था अगला कोशन देख लेते हैं दूस्तों समुद्र के जल में क्या पाया जाता है चार अपसन है आपके पास बताना है कि समुद्र के जल में इन में से क्या पाया जाता है तो राइट अपसन हो जाएगा आपसन नमर डी यानि आयोडीन समुद्र के जल में आयोडीन पाया जाता है और आयोडीन का उपयोग स्वास्थ के लिए लाबदायक है अगला question देख लेते हैं दोस्तो, निम्न में से साधारण नमक है, चार अप्षन है, बताना है कि इन में से साधारण नमक कौन सा है, इसको ये most important question है दोस्तो, इसका right answer जाएगा, option number A यानी sodium chloride, sodium chloride यानी N, A, C, L को साधारण नमक भी कहते हैं दोस्तो, अगला question देख लेते हैं, अमल वर्षा किनके पर्यावरण प्रदूसर से बनती है, चार अप्षन है, बताना है कि जो अमल वर्षा होती है, वो किनके पर्यावरण प्रदूसर से बनती है, तो right answer जाएगा, option number D यानी, nitrous oxide तथा sulfur dioxide, वाता वरण में आपको बता दे कि, nitrous oxide या sulfur dioxide की मात्रा बढ़ जान से वह पानी से मिलकर acid बनाता है, अगला question देख लेते हैं, नीबू में कौन सा अमल होता है, चार अप्षन है, बताना है कि नीबू में कौन सा अमल पाया जाता है, तो right answer हो जाएगा दोस्तो, option number C यानी, citric अमल पाया जाता है, नीबू में citric अमल पाया जाता है, जिसकी व इनमें से क्या है, तो right answer हो जाएगा, option number A, पूर्णता मिस्रडी, बता दे कि जल एवं इलकोहल पूर्णता मिस्रडी है, और इलकोहल के अडू, जल के अडू की तुलना में छोटे होते हैं, और जब इन दो तरल पदार्थों को मिलाया जाता है, तो एक पूर्ण समांगी भी लेयन प्राप्त होता है, अगला question देख लेते हैं, तेल एवं वसाओं का छारीय जल अप घटन देता है, साबुन एवं, आपको पताना इनमें से right answer क्या होगा, तो right answer हो जाएगा दोस्तों, option number A, यानी glycerol, तेलो एवं वसाओं के छारीय जल अप घटन से साबुन एव सूत्र है, आपको पताना है कि जो CH3OH है, वो इनमें से किसका राशायनिक सूत्र है, तो right answer हो जाएगा, option number B, यानी methyl alcohol, CH3OH है, वो methyl alcohol का राशायनिक सूत्र है, इसको methanol भी कहते हैं, चले दोस्तों, अगला question देख लेते हैं, 25 degree Celsius पर 18 billion का pH है, आपको पताना इनमें से जो 25 degree Celsius पर 18 billion का pH कितना है, तो right answer हो जाएगा, option number C, यानी साथ है, आपको पताया मैंने इससे पहले भी question में कि 18 billion का जो pH होता है, वो 7 होता है, और billion का pH 7 से कम या ज़्यादा होने पर billion अमली या छारी हो जाता है, अगला question देख ले कारक है, आपको पताना है इनमें से वायू प्रदूसर का सबसे मुख्य कारण क्या है, तो इसका right answer हो जाएगा, option number B यानी CO, यानी वायू प्रदूसर का सबसे मुख्य घटक, carbon monoxide है, यह मनुस्य के लिए नुकसान दे है, और यह मनुस्य के फेफ़डों को नुकसान पहु चारा option है, बताना है कि इनमें से कौन बड़े सहरों की वायू को प्रदूसर करता है, तो right answer हो जाएगा, option number B यानी lead, वाहन चलाने से जो भारी मात्रा में निकलने वाले प्रदूसर तत्तों में lead महतोपूर है, जो की वायू को प्रदूसर करता है, लाच्ट कोशन देख ल बनता है, right answer हो जाएगा, option number C यानी acid, जो सामान alcohol के oxy color से क्या बनता है, तो acid बनता है, तो यह थी दोस्तों आज की वीडियो आपको वीडियो कैसा लगा, comment section में जरू बताएगा, वीडियो पसंद आएगा दोस्तों देख लाइक जरू करिएगा, और चैनल पे मारे नए है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करके वे लाइकन दबा लिजेगा, क्योंकि हम आने वाले group D exam की लगातार त्यारी करा रहे हैं, तो मिलते हैं दोस्तों अपने एक लिए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिन, जय भारत